इधर शोल रहा था इंडिया पाक का मैच उधर स्वीगी पर बिग गए साढ़े तीन हज़ार से ज्वादा कॉंटम जिहां भारत पाकिस्तान के श्वादार मुकाबले का मौका कोई भी गवाना नहीं चाहता फिर चाहे वो फैंस हो या फिर बाज़ार सबने स्मोकी को भुनाने के लिए अपनी अलगी तयारी कर रखी थी जो है एहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में एक लाग से ज्वादा लोगों ने मैच देखा वहीं स्टेडियम के बाहर घरों में भी कुछ खिलाडियों ने मैच का मजा लिया मैच में भारत ने पाकिस्तान को करारी हार दी है जिसके बाद स्टेडियम ही नहीं बलकि रेस्टोडेन बब, बार, स्वीगी सबी ने जम कर कमाई की मिली जुआनकारी के निसार मैच के दौराद स्वीगी की जम कर सेल हुई है स्विगी ने बताया कि उसके इंस्टामार से कुछ ही घंटों में हज़ारों कॉंडम बिग गए स्विगी ने पोस्ट में लिखा 3509 कॉंडम का ओडर दिया गया कुछ खिलाडी आज मैदान से बाहर खेल रहे है कम से कम वे खेल तो रहे है पाकिस्तान की तरह सरेंडर तो नहीं किया जिस पर ड्यूरेक्स इंडिया ने लिखा हम आशा करते हैं कि सभी 3509 ने यादगार परफॉमेंस के साथ फिनिश किया होगा तो महीं आपको बता दे कि कॉंडम ही नहीं मैश के दरान लोगों ने बिर्यानी भी जम कर ओडर की स्वीगी ने शरिवार को एक्सपर बताया कि उसे भारत और पाकिस्तान के बीश मुकाबले के दरान हर मिनट 2500 से ज्वादा बिर्यानी के ओडर मिले मैश शिरू होने के बाद से स्वीगी को हर मिनट 200 बिर्यानी का ओडर दिया गया कमपनी ने कहा कि चंडीकड में एक परिवान ने एक बार में 70 बिर्यानी का ओडर दिया ऐसा लगता है कि वे पहले से ही जश्न मना रहे थे इसके अलावा मैश के दरान भार्तियों ने एक लाग से ज्वादा कोल्टरिंग का ओडर भी दिया